नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Nicky vlog में। दोस्तों, एकादशी का भारतीय धर्म में बहुत महत्व होता है। एकादशी का व्रत से व्यक्ति का संकल्प और आत्मविश्वास बढ़ता है और देवता की कृपा बरसने लगती है, साथ ही जीवन के सारे दुख और संताप कट जाते हैं। दोस्तों, साल के पूरे 26 एकादशी होती है जो सभी पापों को नष्ट कर संकटों को खत्म कर देती है और व्यक्ति को निरोगी काया, पारिवारिक सुख और धन समृद्धि भर देती है। आज के इस वीडियो में आज के इस वीडियो में मित्रों, हम आपको deepak और gud का एक ऐसा प्रयोग बताएंगे जिसके अपनाने से किसी भी प्रकार की गरीबी या किसी भी प्रकार की बीमारी से आप क्षण में ही निजात पा सकते हैं, क्योंकि एकादशी की जो महिमा है दोस्तों वो अपरंपार होती है। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि एक माह में दो एकादशी होती है, अर्थात माह में बस दो बार और वर्ष के 365 दिनों में 24 बार ही नियम पूर्वक ekadashi vrat रखना है। हालांकि तीसरे वर्ष अधिक मास होने से दो एकादशी और जुड़कर 26 एकादशी हो जाती है। दोस्तों, पुराण में भी जो व्यक्ति एकादशी करता है वह जीवन में कभी संकट से नहीं घिरता और उसके जीवन में धन और समृद्धि बनी रहती है। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, एक deepak लेना है और शाम के समय, ध्यान रखें दोस्तों, शाम के समय तुलसी माता के चरणों में उस deepak को जला देना है और gud, जो gud हो या चना, पक्षियों को या हो सके तो चींटियों को एकादशी के दिन खिलाए। आप देखेंगे दोस्तों, कुछ ही दिनों में आपके जीवन में जो नेगेटिविटी या नकारात्मकता आती है वह कुछ ही दिनों में समाप्त हो जाएगी। दोस्तों दोस्तों चैत्र माह में कामदा और वरुथिनी एकादशी होती है। कामदा से राक्षस योनि से छुटकारा मिलता है और यह सर्व कार्य सिद्ध होती है और सभी पापों को नष्ट करती है। दोस्तों, वैशाख माह में मोहिनी और अपरा एकादशी, जिन कन्याओं का विवाह नहीं हो रहा है उनके लिए यह ब-, एकादशी बहुत ही शुभ होता है। ज्येष्ठ माह में निर्जला और योगिनी एकादशी रखने से दोस्तों समस्त पापों से छुटकारा मिलता है। और आषाढ़ माह में जो एकादशी होती है वह सभी को सुख और शांति देती है। दोस्तों, श्रावण माह में पुत्रदा एवं अजा एकादशी जिन व्यक्तियों को, जिन कन्याओं को संतान सुख नहीं मिलता है, उन्हें यह व्रत करने से संतान सुख मिलता है दोस्तों। और भाद्रपद माह में परिवर्तनीय एकादशी करने से पितरों को अधोगति से मुक्ति मिलती है दोस्तों। तो दोस्तों, हर एक एकादशी की अपनी अलग-अलग महिमा है, जिसकी एकादशी करने से हमें ये सब चीज़ें प्राप्त होती है। उम्मीद है आज के इस वीडियो में आपको थोड़ी सी जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।